साहिराम टु आल बच्चों अवी तक आप सबने पर्थम पुरुस तथा मध्यम पुरुस के बारी में पढ़ा आसा करती हूँ आपको भली बाती समझ में आ गया होगा तो मध्यम पुरुस में क्या पढ़ा था एक बार फिर आपको बता देती हूँ तो मध्यम पुरुस में एक बचन में था तौम, दी बचन, युवाम और बहु बचन में युवाम तौम, तौम का मतलब तू, युवाम, तुम दो, युवाम, तुम सब तो अगर हम पठ धातु से ले या लिख धातु से भी लेते हैं तो क्या आएगा मध्यम पुरुष में पठसी, पठत, पठत तो हमके साथ क्या आएगा पठसी, पठत, पठत तो आप पहले पढ़ चुके हैं तो आपको भली बाती समझ में आगे होगा तो अब हम मध्यम पुरुष के बाद क्या पढ़ेंगे उत्तम पुरुष क्या पढ़ेंगे उत्तम पुरोष ठीके तो उत्तम पुरोष में अध्याबारा है आपका उत्तम पुरोष जैसे अस्मत मतलब मैं तो एक बचन, दुई बचन और वह बचन तो एक बचन में अहम, अहम मतलब मैं, आवाम, हम दो, वयम, हम सब हम, मैं, आवाम, हम दो, वयम, हम सब हम बार बार एक बचन, दुई बचन और बहुँ बचन नहीं बोलेंगे क्योंकि एक बचन और दुई बचन, बहुँ बचन इतोस में आता ही आना ही है ठीक है? यह चेंज नहीं हो सकते अब जैसे आप पढ़ चुके हैं पहले भी लट लकार बरत्मान काल में तो धात रूप क्या हमारी पठ धातु हम पठ धातु पर्थम पुरुष से लेके और मध्यम पुरुष में हमने क्या क्या पठ धातु को ही लिया है पर्थम पुरुष में भी और मध्यम पुरुष में भी और उत्तम पुरुष में भी तो पठती पर्थम पुरुष में था पठती पठता पठनती ठीके मध्यम पुरुष में था पठत सी पठता पठत आया समझने अब उत्तम पुरुष में ले रहे हम धातु पठ पठ पथावा पठाम तो पठामे मैं पढ़ता हूं पठावा हम दो पढ़ते हैं पठामा हम सब पढ़ते हैं ठीक है अब इस तरह से आपको इपिक्चर देखके समझ में आएगा तो अहम पठामे अभी आपने देखा उपर पठामी का मतलब पढ़ता हूं अहम का मतलब मैं तो अहम पठामी ठीक है एक बचन उत्तमपुरूस एक बचन क्या था ये पठधातू उत्तमपुरूस एक बचन में है अहम पठामी मैं पढ़ता हूं अहम पठामी मैं पढ़ता हूं आवाम पठाव, तो यहाँ पर दो बालक की पिक्चर दे गई है, तो आवाम हम दो पठाव पढ़ते हैं, उपर भी लिखावा है, आवाम पठाव हम दो पढ़ते हैं, वयम पठामा, यहाँ पर एक से अधिक हैं, तो यहाँ पर वयम आ जाएगा, वयम का मतलब है, बहु बच और पठामा तो वयम हम सब पढ़ते हैं वयम पठामा हम सब पढ़ते हैं ठीक है अब है यहां पर नीचे अहम जलम पिवामी तो पिवामी यहां पर पठामी है तो यहां पर भी अहम पिवामी का मतलब मैं जल पीता हूं ठीक है पठामी और पिवामी धातू अलग हैं लेकिन चीज एकी है उत्तंपुरूस एक बचल क्या है उसमें उत्तंपुरूस एक बचल में आएगा अहम जलम पिवामी और दुई बचल में आवाम पिवावह हम दो पीते हैं ठेक है यहाँ पर जलम नहीं लिखा है तो किवल आवाम पिवा हो तो हम दो पीते हैं वयम पिवा महा हम सब पीते हैं तो सब का मतलब है एक से अधिक है ठीके दो या दो से अधिक उसको क्या बोलेंगे बहु बचन रूप वयम पिवा महा हम सब पीते हैं ठीक है अब हम चलते हैं सब्दर्थ की ओर तो अब यहां पर कुछ सब्दों के अर्थ दिये गए हैं वो आपको लिख लिख कर याद करना है बोलना भी है और लिखना भी है ठीक है अहम मतलब मैं अहम मैं आवाम हम दो वयम हम सब जलम पानी पिवाम मैं पीता हूँ पीता हूँ पिवाम मतलब पीता हूँ पिवावः पीते हैं पिवावः पीते हैं पिवाम हम सब पीते हैं यहाँ पर दो पीने के लिए यहाँ पर दो के लिखा गया है और नीचे हम सब के लिए पठामी पढ़ता हूँ कौन मैं क्योंकि एक बचन रूपे हो ठीक है इस तरह से आपको याद करना है लिख लिख कर याद करना है पहले आप डिक्तिशन लिख शक्ते हैं जो कटिन सब्सक्राइब उनको लिखो उसके बाद सबदर्द जैसे के आपको हमेशा इसे बताए जा रहा है थीगалась के बाद सबदर्द के बाद, हिंदी मेनवाद, संस्कित मेनवाद और रिक्तस्तान ये आपको बुक में भी करना है और नोटबुक में भी करना है ठीक है अब नीचे है भोजनम भोजनम तो भोजनम को क्या बोलते हैं हिंदी में भोजन ठीक है पठावा पढ़ते हैं पठावा हम दो पढ़ते हैं ठीके पठामा हम सब पढ़ते हैं आप आपको मालम हो गया कि धातुरू पढ़ धातु का उत्तम पुरूस में क्या आएगा ठीके पठामी पठावा पठामा पिवामी पिवावा पिवामा ठीक है, आप चलते हैं अब भ्यासकारे के और, हिंदी में अनुबात कीजिए, क्या को से ने हिंदी में अनुबात कीजिए, पहला है अहम पिभामी, अहम मतलब मैं, पिभामी मतलब पीता हूं, मैं पीता हूं, मैं पीता हूं, अहम लिखामी मतलब लिखता हूं, एक बचन है उत्तम पुरुषके एक बचन है ठीक है मैं लिखता हूं यह ऍधातु कौन से धातु है लिख धातो पहले कौन सा पीव धातु से था अब लिख धातो ठीक है धातु है यह चेंज हो रहे हैं याँ पर क्योंकि आपको अगर आपने एक धातुरूप याद कर लिया समझो आपके पास कुछ भी आजया आपको दिक्कत नहीं आएगी ठीके पिवती पिवता पिवन्ती ठीके इस तरह से अगर आपने याद कर लिया पिवामी पिवावा पिवामा इसमें क्याएगा हैं आवाम पठावा आवाम उत्तम पुरुष द्वी बचन ठीक है आवाम हसावा ये भी उत्तम पुरुष द्वी बचन ठीक हम दो हसते हैं हम दो हसते हैं या वयम नमामा हा वयम नमामा हम सब नमस्कार करते हैं वयम खेलामा हम सब खेलते हैं ठीक है अहम चलामी मैं चलता हम चलामी मैं चलता हूँ आवाम वदावह हम दो बोलते हैं आवाम वदावह हम दो बोलते हैं यहां पर दिकतस्तान बरिये आवाम के बाद लिखामे भी लिख सकते हैं पिवामे भी लिख सकते हैं ठीक है ऐसा नहीं है कि यहां पर आवाम लिखाया लिखाया तो लिखामी चलामी भी लिख सकते हैं, लेकिन होना चाहिए उत्तम पुरुष का एक बचन, ठीक है, क्योंकि अहम एक बचन में आएगा, मैं, ठीक है, यह उत्तम पुरुष एक बचन, अहम लिखामी, यहाँ पर है नीचे आवाम, तो आवाम है उत्तम पुरुष द्वी बचन, तो आएगा, ठीक है, पठावा आएगा, यह पिर हसावा आएगा, ठीक है, इसमें चलामा नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि यह द्वी बचन है, आयस में, तो आवाम चलावा, आवाम चलावा, आप नीचे है वयम, वयम यहाँ पर लिखा है धावामा, तो आप धावामा के चलामा भी लिख सकते हैं, कुछ भी लेकिन आएगा उत्तमपुरुस बहुबचन, ठीके, आएगा उसमें केवल बहुबचन ही, द्वीबचन, अगर हमने इसमें चलावा लिख दिया, तो चलावा तो द्वीबचन वा, लेकिन वयम धावा महा, ये बहुबचन रूप है, उत तो यहाँ पर हमने क्या लिखना है, तो पठामी, तो इसमें सिर्फ अहम ही आएगा, ठीके, जैसे इधर चेंज हुआ था, यहाँ तो हमने कई धातुएं चेंज कर दी, लेकिन यहाँ पर केवल अहम आएगा, क्योंकि ये उत्तम पुरुस एक बचन है, ठीके, तो जब जमें आ गया है, तो लिखावा है, तो उत्तम पुरुस दी बचन है, तो अब यहाँ पर आवाम, क्या आएगा, आवाम, लिखावा है, ठीके, अब यहाँ पर है, हसाम हा, तो हसाम हमें हसाम हम समझ रहे हैं, कि ये उत्तम पुरुस का बहु बचन रूप है, हस दातु से द तो, समझ में जब आप पढ़ेंगे इसको बार बार पढ़ेंगे, लिख लिकर याद करेंगे तो खुदी आपको समझ में आजाएगा लेकिन आपको धातु रूप बहुत तरीके से लर्न करना होगा धातु रूप लर्ण नहीं है तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कहां से आया, कौन सा लकार है, यह सब आपको याद करना है संस्किर्ट में अनुबात कीजिए तो संस्किर्ट में अनुबात करना है, यहां पर कुछ हिंदी के सेंटेंस दे गए है तो यह लिखा यहां पर मैं जल पीता हूँ जैसे यहां पर मैं जल पीता हूँ आया तो आपको एकदम से माइन में आना चाहिए कि यह कौन सा कौन सी धातू से है और एक बचन है या भव बचन है क्या है ठीक है और कौन सा पुरुस है इस समझ में आपको आना चाहिए ठीक है तो यहां पर है मैं जल पीता हूं मैं मैं का आपको मालूम है वो तंपुरूस एक बचन अहां जल तो जल का मतलब आपको पता है जलम ठीक है तो पीता हूं पीता हूं का मतलब आपको पता है पिवधातु से है तो यहां का क्या होगा पिवती पिवता पिवंती पिवसी पिवता पिवत पिवामी पिवावा पिवामा तो एकदम से आपको पिवाम हालुप होने चाहिए कि यहाँ पर क्या हैगा पिवामी क्योंकि मैं वो किसके लिए है एक बचन है ठीक है तो अब है यहाँ पर अहम जलम पिवामी क्या हैगा अब है नीचे हम दो भोजन खाते हैं हम दो जब हम दो के लिए उत्तम परुस दूई बच्चन होगा भोजन आपको पता है कि भोजन को संस्कित में क्या बोलते हैं भोजन हम खाते हैं तो दो के लिए लिखा गया है तो खाते हैं का खादाव खादाव तो लिखेंगे हम आवाम भोजनम खादाव क्योंकि यह क्या है दो के लिए लिखा गया है तो उत्तामपुरुस दुई बचन ठीक है अब है नीचे हम सब पढ़ते हैं हम सब पढ़ते हैं तो हम सब किसका है उत्तामपुरुस बहु बचन तो पढ़ना का तो पट धातु से है, आपको मालूमा चाहिए और वो है बहुबचन रूप, तो पठामी, पठावा, पठामा, जो बहुबचन है, क्योंकि वहाँ पर हम सब लिखा है, तो ये आएगा वयम पठामा, वयम पठामा, आया समझ में, मैं, ने, हम सब लिखते हैं, हम सब का बहुबचन रूप आया है, लिखते हैं, वो भी उत्तम परुस बहुबचन, तो अब लिखेंगे हम, वयम लिखामा, वयम क्या है, उत्तम परुस का बहुबचन, और लिखामा भी क्या है, लिख दातु से है, वो भी क्या है, उत्तम परुस का बहुबचन, तो वयम लिखाम मैं हसता हूँ मैं उत्तम प्रुष एक बचन हसता तुसे है तो मैं हसता हूँ तो हसामी क्या आएगा? हम हसामी हम दो बोलते हैं हम दो उत्तम प्रुष का दूई बचन है और बोलना का हम दो बोलते हैं आवाम वदावह आवाम वदावह हम सब खेलते हैं वयम किरडामा या खेलावः खेलामा भी आ सकता है ठीके किरडामा या खेलामा हम दो दोड़ते हैं उत्तमपुरुष द्वी बचन आवाम धावावः तो इस तरह से आपको पाठ 12 उत्तम पुरोष अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा प्रत्तम पुरोष, मद्यंपुरोष, उत्तम पुरोष ठीक आपको इन तीनों को बहुत तरीके से पढ़ना है और धाटू रूप बहुत तरीके से लर्ण करना है अगर आपको एक दातु पट दातु भी याद हो गया तो आपके पास कितने भी दातु रूप आ जाएं आपको जल्दी से समझ में आ जाएगा ठीक है आसा करती हूँ आपको तीनों पुरुस याद हो गये होंगे और कहाँ पर क्या आएगा एक बचन पर क्या आएगा द्वी बचन में ये कौनची दातु है क्या है ठीक है सब कुछ आपको पढ़ पढ़कर याद करना है तथा जब आप दातु रूप और सब दूरूप याद करें तो जैसे आपने टेबल से याद के हैं प्लीज इस तरह स से आपने अपनी संस्कित की नोट बुक में डिक्टेशन, शब्दार्थ, हिंदी महनुबाद, संस्कित महनुबाद, लिक्तस्तान, सब कुछ आपको लिखना पड़ेगा और बुक में भी, ठीके, साइरां